Welcome everybody. आज हम लोग पढ़ने वाले हैं vedic culture के बारे में। Vedic culture ancient Indian history के आयरन एज में आता है। तो आइए देखते हैं vedic culture के कुछ डिटेल्स। तो आइए vedic culture में पहले देखते हैं origin and home of Aryans. Aryans का ओरिजिनल होम का लोकेशन अभी भी विवाद के घेरे में है, यानी Aryans कहाँ से आए ये एग्जैक्टली अभी तक किसी को नहीं पता। एक बहुत ही पॉपुलर बिलीफ के अनुसार Aryans सेंट्रल एशिया से इंडियन सबकॉन्टिनेंट में आए थे। Aryans के अनुसार चार वैदिक गॉड्स बताए गए हैं। कौन-कौन से? इंद्र, वरुण, मित्र, नास्त्यास। बोघास्काई इंस्क्रिप्शन जो टर्की में है वो इन चार वैदिक गॉड्स को मेंशन करता है, जो सेंट्रल एशियन थ्योरी को प्रूव करती है कि Aryans का होमलैंड सेंट्रल एशिया था। Aryans का पहला सेटलमेंट पंजाब में बहुत सालों तक रहा, जब पंजाब को सप्त सिंधु कहा जाता था, यानी लैंड ऑफ सेवन रिवर्स। और फिर Aryans गंगा यमुना के वैलीज में सेटल हो गए। तो आज की इस वीडियो में हम लोगों ने vedic culture में origin and home of Aryans के बारे में पढ़ा कि वो कहाँ से आए थे और उनका होमलैंड क्या था। So that's all in this video. अगले वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे vedic culture की क्या-क्या मान्यताएं थी, और उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। So thanks for watching, thank you.